दोस्तों जयज़क आपसों को पताए कि वोर्ल चेस्ट सेम्पेसिव का फाइनल दोस्तों नौ रणनस अस्टोलिया ने अपने नाम किया इस मार्ज में सुमन गिल के विगेट को ले कर काफी विवाद खड़ा हो गया दूसरी पारी के दोरान सुमन गिल का विगेट आया सुमन गिल के इस विगेट की चर्चा चारू तरफ दी फैंस लेकर बड़ी हस्तिया तक उनके विगेट को गलत बताया सुमन गिल के इस विकेट पर बॉलिवूड एक्टरस ने भी अपनी प्रतिक्रियस जाहिर की आईए आपको बता दे हैं कि एक्टरस ने क्या कहा बॉलिवूड की मसहूर एक्टर स्रदा कपूर ने अपना रियक्शन जाहिर किया स्रदा कापूर ने अपने इंस्ट्राग्रामा स्टोरी पर छिलके वाले बादाम की तस्विर सेर की इसमें वा हस्ती हुई और हाथ में लिए बादाम दिखाई नजर आ रही है इसके साथ उन्होंने कैप्सन में लिगा धर अमपायर को बादाम उफर कर रही हूँ उनका ये इंस्ट्राग्रामा स्टोरी काफी वायरल हुई है फैंस स्रदा के इस मैसेज को सुमन गिल के लवर फेर से जोड़ कर देखने लगे हैं दोस्तो आपको बता दे कि सुमन गिल का नाम बॉलिवूड डेक्टर के साथ जोड़ता रहा है इससे पहले उनका नाम सारा अली खान के साथ भी जुड़ा था फैंस सुमन गिल और सारा तंदुलकर का नाम भी आपस में जोड़ते रहते हैं दोस्तो आपको बता दे कि सुमन गिल के इस विगेट के फैसले के बाद खुछ सुमन गिल भी काफी नाराज नजर आये थे जिसके बाद आई सीसी ने सुमन गिल पर मैज फिस का 15% जुर्माना भी लगाया था दोस्तो क्या आप अंपायर के स्वैसले से खूस हैं हमें कमेंट सेक्शन में जुरू बताएं